Dosto kya apka mobile bahut hi slow charge होने लग गया है? जब आपने नया नया mobile लिया था तो काफ़ी Fast Charge होता था, लेकिन जैसे जैसे mobile पुराना हो गया है अब चार्जिंग के समय बहुत ज़्यादा गर्म हो रहा है और बहुत ही slow charge हो रहा है। तो सिर्फ एक बार मैं रिक्वेस्ट करूंगा ये video को पूरा आप देख लो। हंड्रेड परसेंट दोस्तों ये प्रॉब्लम हमेशा के लिए आपके फ़ोन से सॉल्व हो जाएगा। आपका mobile इतना फास्ट तरीके से charge होगा ना, हर कोई देख करके चौंक जाएगा, समझ रहे हो? आपको ज़्यादा कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, बस आपको अपने mobile में कुछ हिडन setting को ऑन कर लेना है। इतना सा काम बस आपको अपने mobile में करना है। चार्जिंग की जो भी प्रॉब्लम आपके mobile में हो रहा है वो हमेशा के लिए सॉल्व हो जाएगा। आपको सर्विस सेंटर भी जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, एकदम Fast Charge होगा और आपका mobile चार्जिंग के समय गर्म भी नहीं होगा, ठीक है। तो उसके लिए आपको करना क्या है, कौन सा हिडन setting ऑन करना है जानना चाहते हो तो इस video को आपको like करना है एंड कंटिन्यू गाइस इस video को देखते रहना है। तो आइए दोस्तों मैं आपको बताता हूं कौन-कौन सा हिडन setting आपको अपने mobile में करना है, जिसके बाद दोस्तों जब भी आप अपने mobile को charge में लगाएंगे ना तो आपका mobile फ़ोन दोगुनी तेज़ी से charge होगा और इतना कम समय में फुल charge हो जाएगा कि आपको भरोसा नहीं होगा और थोड़ा सा भी दोस्तों चार्जिंग के समय आपका mobile गर्म नहीं होगा, ठीक है। बस आपको ध्यान से जो जो setting बताऊंगा उसे अपने mobile में अप्लाई करना है। तो सबसे पहले आप क्या करेंगे, अपने mobile फ़ोन में जो setting होता है इसे ओपन कर लेंगे, ठीक है। अब यहाँ पर आपको एक दो setting नहीं करना है, चार पांच setting आपको करना है। तो कोई भी एक setting अगर आप मिस कर जाओगे ना तो भाई बाद में प्रॉब्लम होगा, तो कोई भी setting आपको मिस नहीं करना है, ठीक है। तो सबसे पहले नंबर का setting करने के लिए यहाँ से आपको नीचे की तरफ चले आना है। नीचे आएंगे तो यहाँ पर लोकेशन नाम का ये setting देखने को मिल जाता है, तो आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर दोस्तों ध्यान से जो है बात सुनना जो मैं बताने जा रहा हूँ। जब भी हम अपने mobile को charge में लगाते हैं ना तो ये जो लोकेशन है ये यहाँ से ऑन रहता है, जिसकी वजह से हमारे mobile में जितने भी ऐप होते हैं ना वो लोकेशन को एक्सेस करते रहते हैं। आप, आपका जो mobile फ़ोन है कहीं पर भी रखा हो या फिर आप कहीं ट्रैवल कर रहे हो charge में लगाकर, कोई इशू नहीं है, आपके mobile का जो लोकेशन है वो हमेशा सभी जो ऐप है वो एक्सेस करते रहते हैं, जिसकी वजह से जब आपका mobile charge में लगा होता है ना तो बहुत ही slow charge होता है, समझ रहे हो। तो एक बात मैं बोलना चाहूँगा, जब भी आप अपने mobile को charge में लगाते हो ना तो ये जो लोकेशन है इसे आप बंद कर दिया करो। सिर्फ दोस्तों आपको तब तक बंद करना है जब आप अपने mobile को charge में लगा रहे हो, ठीक है। अगर आप बाहर कहीं ट्रैवल कर रहे हो तो ऐसे में आप ऑन रख सकते हो, लेकिन जब आप घर में हो तो ऐसे में इसे दोस्तों आपको बंद करके अपने mobile को charge में लगाना है ताकि आपका जो mobile है ये काफ़ी फास्ट तरीके से charge हो, ठीक है। तो ये पहला setting हो गया, यहाँ पर आपको करना है। उसके बाद आपको बैक कर देना है।
बैक करने के बाद दोस्तों अब आपको जो है दूसरा सेटिंग करना है, ठीक है। दूसरा सेटिंग करने के लिए यहाँ पर दोस्तों आपको नीचे आना है डेवलपर ऑप्शन के अंदर, ठीक है। डेवलपर ऑप्शन में भी दोस्तों आपको दूसरे नंबर का सेटिंग करना है। बहुत ही इंपॉर्टेंट सेटिंग इसके अंदर होता है जो चार्जिंग के समय आपके Mobile को बहुत ही स्लो कर देता है, जिसकी वजह से slow charge होता है आपका Mobile, ठीक है। तो यहाँ पर आप नीचे की तरफ आएंगे तो यहाँ पर आपको सेटिंग देखने को मिल जाता है, ठीक है। मैं आपको सेटिंग दिखा देता हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हैं बैकग्राउंड प्रोसेस लिमिट। अब होता क्या है दोस्तों, ये स्टैंडर्ड लिमिट पर सेट होता है, जिसकी वजह से जब भी हम अपने Mobile को charge में लगाते हैं तो जो हमारे मोबाइल फ़ोन के अंदर बैकग्राउंड में सर्विसेज हैं और जो ऐप है ये बहुत ही तेज़ी से रन होते हैं, वो भी एक नहीं बहुत सारे, क्योंकि यहाँ पर स्टैंडर्ड लिमिट पर ये सेट है। तो ऐसे में दोस्तों हमारा mobile fast charge होगा नहीं होगा। जब आपके Mobile के बैकग्राउंड में इतने ऐप रन हो रहे हैं, इतने सर्विसेज चल रही हैं, तो कहाँ से आपका mobile fast charge होगा? आप जरा सोचिए, है ना। इसी वजह से आपका Mobile गर्म हो जाता है, charge में भी लगा देते हो और बैकग्राउंड में इतने सारे सर्विसेज रन हो रहे होते हैं। तो उन्हें दोस्तों आपको रोकना है, उन्हें बंद करना है। बंद करने के लिए आप इसे क्या कर देंगे, नो बैकग्राउंड पर सेट कर देंगे, ताकि बैकग्राउंड में कोई भी प्रोसेस ना चले। और जब भी आप अपने Mobile को charge में लगाएंगे तो सिर्फ आपका Mobile जो है charge होगा और थोड़ा सा भी गर्म नहीं होगा, समझ गए। तो ये दूसरे नंबर का सेटिंग आपको यहाँ पर करना है। उसके बाद आपको यहाँ से जो है बैक कर देना है। बैक करने के बाद दोस्तों अब आपको यहाँ पर तीसरे नंबर का सेटिंग करना है। तीसरे नंबर का जो सेटिंग है ये आपको डिस्प्ले के अंदर करना है, ठीक है। तो आपको डिस्प्ले के ऊपर क्लिक करना है। अब यहाँ पर दोस्तों क्या होता है, जब भी हम अपने Mobile को charge में लगा देते हैं तो अलग-अलग जगह से कॉल मैसेज आने शुरू हो जाते हैं। बहुत से मैसेजेस कॉल आ जाते हैं, कॉल जब हम अपने Mobile को charge में लगाए रखते हैं तो ऐसे में दोस्तों बार-बार जो स्क्रीन है ये ऑन होता है, ऑफ होता है, ऑन होता है, ऑफ होता है। इससे भी दोस्तों आपके मोबाइल फ़ोन बहुत ही slow charge होता है। तो यहाँ पर दोस्तों आपको एक ऐसा सेटिंग कर लेना है ना जिससे आपका Mobile का स्क्रीन ऑन हो लेकिन दोस्तों चार्जिंग पर कोई फर्क ना पड़े, ठीक है। तो उसके लिए आप क्या करेंगे, यहाँ पर लाइट और डार्क मोड दिया है तो आपको इसे डार्क मोड पर सेलेक्ट कर देना है। जब भी आप अपने Mobile को charge में लगाएंगे ना और यहाँ पर डार्क मोड सेलेक्ट कर देंगे तो बार-बार मैसेज कॉल आएगा, स्क्रीन ऑन ऑफ होगा तो भी कोई फर्क नहीं पड़ेगा, आपका जो Mobile है वो फास्ट तरीके से charge होगा, समझ गए। तो ये तीसरे नंबर का सेटिंग आपको यहाँ पर कर लेना है। फिलहाल हम यहाँ पर इसे लाइट में रखते हैं क्योंकि अभी हम अपने Mobile को charge नहीं कर रहे हैं और video की क्वालिटी खराब हो जाएगा, ठीक है। तो ये तीसरे नंबर का सेटिंग आप समझ गए। उसके बाद दोस्तों अब आपको करना है फोर्थ नंबर का सेटिंग, जिसके बाद दोस्तों आपके Mobile में कई गुना तेजी से Fast Charge करने वाला जो फीचर है वो इनेबल हो जाएगा, ठीक है। तो आपको यहाँ पर क्या करना है, नीचे की तरफ चले आना है। नीचे आएंगे तो यहाँ पर बैटरी एंड डिवाइस केयर नाम से सेटिंग देखने को मिलेगा, तो इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पर दोस्तों आपको बैटरी के अंदर चले आना है। यहाँ पर पूरा बैटरी का सेटिंग दिया होता है। कई कई फ़ोन में थोड़ा बैटरी का जो सेटिंग है अलग होता है, लेकिन मोस्टली सभी फ़ोन में सेम ही होता है, ठीक है। तो यहाँ पर आप आएंगे तो यहाँ पर दिया है मोर बैटरी सेटिंग्स, इस पे आपको क्लिक कर देना है।
अब यहाँ पर दोस्तों फोर्थ नंबर का जो सेटिंग है वो आप देखेंगे फास्ट चार्जिंग का है और ये बाय डिफ़ॉल्ट कंपनी की तरफ से बंद होके आता है, जिससे जब भी हम अपने Mobile को charge में लगाते हैं तो Mobile बहुत ही slow charge होता है। तो अगर आप चाहते हैं आपका mobile fast charge हो तो उसके लिए दोस्तों आपको यहाँ पर ये जो फास्ट चार्जिंग है इसे आपको ऑन कर देना पड़ेगा, समझ गए। तो इसे आपको कभी भी बंद करके नहीं रखना है, ये फोर्थ नंबर का सेटिंग आपको यहाँ पर कर लेना है। जिसके बाद दोस्तों यहीं पर आपको फिफ्थ नंबर का भी सेटिंग करना है जो इसके जस्ट नीचे दिया हुआ है प्रोटेक्ट बैटरी। यानी कि दोस्तों अगर आप इस सेटिंग को यहाँ से ऑन कर देते हैं और जब भी आप अपने Mobile को charge में लगाएंगे तो आपके Mobile का जो बैटरी है वो काफ़ी प्रोटेक्टेड रहेगा, लंबे समय तक चलेगा। यहाँ पर बताया गया है कि अगर आप इस सेटिंग को ऑन करके मतलब कि बैटरी को charge करते हो तो आपके मोबाइल फ़ोन के बैटरी को पूरी तरह से प्रोटेक्ट किया जाएगा और लंबे समय तक आप अपने बैटरी को यूज़ कर पाएंगे, अच्छा बैटरी बैकअप भी हो जाएगा। ठीक है, यहाँ पर एक एडवांस सेटिंग दिया हुआ है एडेप्टिव बैटरी, इसे भी आपको यहाँ से ऑन कर देना है। यानी कि यहाँ पर जो जो बैटरी का सेटिंग दिया है सभी को आपको ऑन कर देना है। तो यहाँ पर टोटल मैंने दोस्तों आपको छः सेटिंग बता दिया, ठीक है। ये छः सेटिंग एक बार आप अपने Mobile के अंदर कर लोगे तो आपका Mobile दोस्तों खुद ही Fast Charge होने लग जाएगा। ठीक है, यहाँ पर देख लीजिए मैंने सभी सेटिंग को कर लिया है, Mobile को यहाँ पर charge में लगा दिया। ठीक है, यहाँ पर आप देखोगे तो अभी चार्जिंग लिखा आ रहा है, लेकिन यहाँ पर तुरंत Fast Charging आ गया। ठीक है, मैं आपको दिखा देता हूँ, यहाँ पर आप देख सकते हैं Fast Charging लिखा हुआ आ रहा है। एक बार फिर से मैं आपको दिखा देना चाहता हूं। ठीक है, पहले नॉर्मल चार्जिंग आता था, लेकिन ये सभी सेटिंग करने के बाद अब हमारे Mobile के अंदर जो Fast Charging है वो इनेबल हो चुका है, समझ गए। तो इसी तरीके से आप अपने मोबाइल फ़ोन को Fast Charge कर सकते हैं। तो अगर आपको दोस्तों यह video पसंद आए तो video को like और share करना, साथ ही साथ चैनल को Subscribe कर लेना। Thank you दोस्तों, bye bye and take care.